हाँ जी बच्चे, इकोनॉमिक्स में आपके पास में दो बुक हैं। फर्स्ट बुक है आपका statistics for economics and second book है आपके पास में माइक्रो इकोनॉमिक्स। बच्चे हमने माइक्रो इकोनॉमिक्स स्टार्ट किया हुआ है जिसका एग्जाम में 40 मार्क्स का वेटेज है और इसमें बच्चे चार यूनिट है। इसमें हमने सबसे पहले यूनिट टू लिया है जिसका नाम कंज्यूमर बिहेवियर है और इसका एग्जाम में 13 मार्क्स का वेटेज है और इसमें हमने चार चैप्टर हैं और उसमें से चैप्टर नंबर फर्स्ट हम यूटिलिटी हमने स्टार्ट किया है और यूटिलिटी जिसको हम कार्डिनल अप्रोच भी कहते हैं। तो आइए बच्चे अब हम क्वेश्चन नंबर सिक्स को कंटिन्यू करते हैं क्लास टू में। तो बच्चे क्वेश्चन है explain the law of diminishing marginal utility. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपके माइंड में आया होगा सर ये क्वेश्चन क्या है, तो आइए पहले क्वेश्चन को समझते हैं फिर उसको हम एक्सप्लेन करते हैं। बच्चे लॉ का मतलब होता है एक नियम, एक सिद्धांत जो कि होता ही है। क्या होने की बात कर रहा है यहां पर? Diminishing marginal utility. बच्चे आपके माइंड में आया होगा मार्जिनल यूटिलिटी सर क्या है, तो आइए पहले समझते हैं इस मार्जिनल यूटिलिटी के बारे में। बच्चे किसी भी पर्टिक-, किसी भी पर्टिकुलर यूनिट को अगर आप कंज्यूम करते हैं तो उस सिंगल यूनिट से, उस लास्ट यूनिट से, उस पर्टिकुलर यूनिट से आपको जो भी सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है उस सेटिस्फेक्शन लेवल को इकोनॉमिक्स के टर्म्स में हम मार्जिनल यूटिलिटी कहते हैं। ध्यान रखिएगा, सिंगल यूनिट से, लास्ट यूनिट से, इंडिविजुअल यूनिट से मिलने वाले सेटिस्फेक्शन लेवल को ही हम इकोनॉमिक्स में कैसे एक्सप्रेस करते हैं, मार्जिनल यूटिलिटी के टर्म्स में हम उसको एक्सप्रेस करते हैं। तो बच्चे सबसे पहले आपको समझना होगा मार्जिनल यूटिलिटी के बारे में, या फिर मैं कहूं तो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल के बारे में समझना होगा। तो बच्चे सबसे पहले मेरा क्वेश्चन आपके साथ में ये है कि चलिए बताइए कि जो हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल है, कई बार देखते हैं कि हम किसी भी चीज को कंज्यूम करते हैं तो हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल लो रहता है, और कभी हम किसी चीज को कंज्यूम करते हैं तो हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल काफी हाई होता है। तो बेटा हमारा जो सेटिस्फेक्शन लेवल है ये किन चीजों पे डिपेंड करता है? मेरा पहला क्वेश्चन आपके साथ में यही है इस क्वेश्चन को समझने से पहले। मोस्टली बच्चे आपके माइंड में यही आया होगा कि किसी भी कमोडिटी के कंजम्पशन के बाद हम कितने सेटिस्फाइड होंगे ये उस कमोडिटी की क्वालिटी पे डिपेंड करता है। अगर हाई क्वालिटी, अच्छी क्वालिटी होगी तो हम ज्यादा सेटिस्फाइड होंगे, लो क्वालिटी होगी तो हम कम सेटिस्फाइड होंगे। तो हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल पूरी तरीके से कमोडिटी की क्वालिटी पे डिपेंड करता है। अगर आप ये सोच रहे हैं तो ये आपका बच्चे करेक्ट नहीं है। क्यों नहीं है करेक्ट? इसको एक एग्जाम्पल से क्लियर करते हैं। बच्चे देख लीजिए, जैसे मान लीजिए आपको बहुत तेज प्यास लग रही है और एक ग्लास वाटर आपको मिल जाता है ड्रिंक करने के लिए, तो उस एक ग्लास वाटर में आप बहुत एंजॉय करेंगे, बहुत आपका सेटिस्फेक्शन लेवल बहुत हाई रहेगा। बट बच्चे जब सेकंड ग्लास मैं दूंगा आपको वाटर का तो वो सेम क्वालिटी रहेगा, क्लियर है? और आप कंज्यूम करने वाले भी आप ही हैं, आप भी सेम, वो भी सेम, सब कुछ सेम, लेकिन सेकंड ग्लास से आपको सेटिस्फेक्शन लेवल वो नहीं रहेगा। क्यों नहीं रहेगा? जब कमोडिटी की आपने कहा कि जब कमोडिटी की क्वालिटी पे ये चीजें डिपेंड करती है कि हम कितना सेटिस्फाइड होंगे, तो बच्चे पहले भी वही क्वालिटी थी और बाद में भी वही क्वालिटी है, तो पहले आप ज्यादा सेटिस्फाइड हो रहे हैं, सेकंड ग्लास से आप उतने सेटिस्फाइड नहीं हो रहे, या सेकंड ग्लास से आपको उतना मजा नहीं आ रहा है। क्यों नहीं आ रहा है जब क्वालिटी सेम है तो? तो आपका सेटिस्फेक्शन लेवल भी सेम रहना चाहिए। अगर हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल किसी कमोडिटी की क्वालिटी पे डिपेंड करता है तो, है ना, बट ऐसा जनरली नहीं होता है, हम कम सेटिस्फाइड होते हैं। तो एक चीज तो क्लियर होगी बेटा कि हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल किसी कमोडिटी की सिर्फ क्वालिटी पे ही डिपेंड नहीं करता है। तो फिर किस चीज पे डिपेंड करता है? हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल हमारी नीड्स पे डिपेंड करता है। अगर आपको बहुत तेज प्यास लग रही है तो वही पानी आपको बहुत सेटिस्फाइड करेगा, प्यास कम लग रही है तो वही सेम क्वालिटी की चीजें आपको कम सेटिस्फाइड करेगी, प्यास नहीं है, आपकी नीड्स नहीं है तो आपको कुछ भी सेटिस्फाइड वो नहीं करेगी। भूख बहुत तेज लग रही है तो फर्स्ट चपाती को आप बहुत एंजॉय कर करके कंज्यूम करते हैं क्योंकि आपकी नीड्स बहुत हाई होती है उस समय। तो बच्चे अगर आपकी नीड्स हाई होगी, आपकी नीड्स ज्यादा होगी, तो फिर आपका सेटिस्फेक्शन लेवल भी आपका हाई रहेगा, और अगर आपकी नीड्स लो रहेगी तो सेटिस्फेक्शन लेवल भी आपका लो रहेगा। अगर आपको उस चीज की नीड्स नहीं रहेगी तो उसमें कितनी भी या कोई सी भी क्वालिटी रहे आपको उसको लेकर के कोई भी सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं रहेगा। अगर आप प्योर वेजिटेरियन हैं तो नॉन वेज कितनी भी अच्छी तरीके से सर्व किया जाए आपके सामने तो उससे आपको कोई सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं मिलेगा। तो एक चीज तो अपने माइंड में अच्छे से सेट कर लीजिए आप, क्या कि किसी भी कमोडिटी के कंजम्पशन के बाद हमें जो भी सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है, हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल किन चीजों पे डिपेंड करता है? हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल बच्चे हमारी नीड्स पे डिपेंड करता है। क्लियर है? नीड्स ज्यादा रहेगी तो सेटिस्फेक्शन लेवल ज्यादा मिलेगा, नीड्स कम रहेगी तो सेटिस्फेक्शन लेवल कम मिलेगा। सेटिस्फेक्शन लेवल को क्या कहेंगे इकोनॉमिक्स के टर्म्स में? बताइए, आप बताइए क्या कहेंगे? मार्जिनल यूटिलिटी कहेंगे। तो बच्चे law of diminishing marginal utility मतलब कि हमारे सेटिस्फेक्शन लेवल का लगातार गिरते रहना एक ऐसा नियम है जिससे कि हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल कंटिन्यूअसली फॉल होता चला जाता है। क्या है ये लॉ? आइए इसी को एक्सप्लेन करना है हमें। क्लियर है बच्चे? तो बच्चे एक हम इमेजिनरी शेड्यूल ले रहे हैं, इस शेड्यूल से मैं इसको एक्सप्लेन कर रहा हूं। क्लियर है? फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि आप यूनिट ऑफ आइसक्रीम कंज्यूम कर रहे हैं। क्लियर है? और मार्जिनल यूटिलिटी मतलब कि आपको इस आइसक्रीम से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल को रिप्रेजेंट कर रहे हैं हम।
तो बच्चे फर्स्ट आइसक्रीम आप कंज्यूम करते हैं तो इससे आपको कुछ अपना एक अलग सेटिस्फेक्शन लेवल आपको मिलेगा। वो सेटिस्फेक्शन लेवल क्या मिलेगा उसको समझाने के लिए मैं इसको न्यूमेरिकली फॉर्म में एक्सप्रेस कर रहा हूं, सिर्फ समझाने के लिए। क्लियर है बच्चे? तो फर्स्ट आइसक्रीम से हमें 20 यूटिल्स का सेटिस्फेक्शन लेवल मिला है मान लीजिए। अब आप ये सोच रहे होंगे, मुझे पता है आपके माइंड में क्या चल रहा है कि सर सेटिस्फेक्शन लेवल को तो हम कभी भी न्यूमेरिकली टर्म्स में एक्सप्रेस नहीं करते हैं, तो फिर हमें ये क्यों पढ़ाया जा रहा है? आपके माइंड में ये क्वेश्चन जरूर आया होगा। तो बेटा जो रामायण आप देखते हैं उसमें क्या असली में भगवान राम और लक्ष्मण आते हैं? नहीं ना। उस स्टोरी को समझाने के लिए एक आपको किसी से भी एक्ट करवाया जाता है, किसी भी एक्टर एक्ट्रेस से वो एक्ट करवाया जाता है जिससे कि उस स्टोरी को इजीली आप तक डिलीवर कर सके। ऐसा होता है ना? क्लियर है? तो वो लोग बेसिकली वो नहीं है, उसके बाद भी वो स्टोरी पे तो कोई इंपैक्ट नहीं पड़ता है, वो स्टोरी तो फेक नहीं हो जाती है, नहीं होती है ना। रियल स्टोरी बेस्ड मूवी देखते हैं, कोई भी किसी से भी आप एक्टिंग करवा लीजिए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो स्टोरी फेक हो गई है। तो बच्चे चीजों को इजी करने के लिए, समझाने के लिए यहां पर क्या करा है, सेटिस्फेक्शन लेवल को तो ऐसे समझाना बड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा क्योंकि इसको तो एक्सप्रेस ही नहीं कर सकते, इसको तो फील करते हैं। तो उसको समझाने के लिए आपके सब्जेक्ट में ये अजम्पशन ली गई है कि हाँ हम सेटिस्फेक्शन लेवल को भी न्यूमेरिकली टर्म्स में एक्सप्रेस कर सकते हैं। अब न्यूमेरिकली टर्म्स में एक्सप्रेस कर सकते हैं तो किस चीज में एक्सप्रेस कर सकते हैं? अब हर चीज का तो अपना एक यूनिट होता है, वेट का अपना केजी होता है, डिस्टेंस का किलोमीटर मीटर होता है, टाइम का आवर सेकंड होता है आपका, इवन टेम्परेचर जो होता है उसका भी अपना जो है डिग्री होता है। हर चीज को मेजर करने का एक स्टैंडर्ड यूनिट है। तो यहां पर सेटिस्फेक्शन लेवल को मेजर करने का जो यूनिट रखा गया है उसका नाम दिया गया है यूटिल्स। तो फर्स्ट आइसक्रीम के कंजम्पशन से आपको मान लीजिए 20 यूटिल मिला। अब आप कहेंगे सर ऐसे कैसे पता लगेगा 20 यूटिल ही मिलेगा? बेटा इमेजिनरी शेड्यूल है, आप अपनी तरफ से कुछ और मान लीजिए, आप ऐसे नाराज मत होइए, आप 100 ले लीजिए अपनी तरफ से, ठीक है ना। हमें तो क्या करना है, हमें तो कॉन्सेप्ट को समझना है। आप हेल्प किसी से भी ले सकते हो, आप एक्ट किसी से भी करवा सकते हो, ये आपके ऊपर है। तो बेटा फर्स्ट आइसक्रीम आप कंज्यूम करते हो तो हमें कितना मिला, 20 यूटिल मिला, ठीक है, क्लियर है। एंड सेकंड आइसक्रीम को जब मैं कंज्यूम करूंगा, आइसक्रीम भी वही, प्राइस भी वही, कंज्यूमर भी वही, सब कुछ सेम है, बट सेकंड आइसक्रीम हमें क्या 20 यूटिल्स का सेटिस्फेक्शन लेवल देगी, क्या हमें सेम सेटिस्फेक्शन लेवल देगी, क्या हमें मोर देन 20 यूटिल्स का सेटिस्फेक्शन लेवल देगी, क्या हमें पहले से ज्यादा संतुष्टि का स्तर देगी, सेटिस्फेक्शन लेवल क्या पहले से ज्यादा देगी हमें या पहले जितना देगी?
नहीं बेटे, ना तो पहले जितना देगी ना पहले से ज्यादा देगी। सेकंड आइसक्रीम से जो हमें सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा ना, वो लास्ट से हमें कम मिलेगा। अब आपके माइंड में आया हो क्वेश्चन, सर कम क्यों मिलेगा? कि थोड़ी देर पहले ही हमने अभी डिस्कस किया है कि बच्चे हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल किन चीजों पर डिपेंड करता है। क्या कमोडिटी की क्वालिटी पर डिपेंड करता है? नहीं ना, नहीं ना, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, हमारे नीड्स पे डिपेंड करता है, हमारे वांट्स पे डिपेंड करता है। तो बेटा जब आपने फर्स्ट आइसक्रीम कंज्यूम कर लिया है, अब आप सेकंड आइसक्रीम की तरफ जा रहे हैं, तो क्या आपकी नीड्स उतनी ही रहेगी या आपकी नीड्स का कुछ पार्ट सेटिस्फाइड हो चुका होगा फर्स्ट आइसक्रीम के कंजम्पशन के बाद? तो बेटा फर्स्ट आइसक्रीम के कंजम्पशन के बाद आपकी नीड्स कुछ लेवल तक आपकी फुलफिल हुई है, क्लियर है ना? सेकंड आइसक्रीम पे जब आप पहुँचे थे तो अब आपके पास में वो नीड्स नहीं रही जो पहले रहा करती थी, तो अब आपकी नीड्स पहले से कम है, सेम क्वालिटी होने के बाद भी, सेम प्राइस होने के बाद भी अब वो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल पहले के कंपेरेटिवली कम देगा, क्योंकि सेटिस्फेक्शन लेवल हमारे नीड्स पे डिपेंड करता है। और इसी तरीके से आप जब थर्ड आइसक्रीम कंज्यूम करेंगे तो ऑलरेडी आप टू आइसक्रीम कंज्यूम कर चुके हैं, आपकी नीड्स का कुछ पार्ट फुलफिल हो चुका है, तो उससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपका क्या हो जाएगा, थर्ड आइसक्रीम से last ice cream, second ice cream से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल के कंपेरेटिवली कम रहेगा, क्योंकि आपने ऑलरेडी सेकंड आइसक्रीम कंज्यूम कर करके अपनी नीड्स को फुलफिल कर लिया है, उसको कुछ लेवल तक आपने सेटिस्फाइड कर लिया है। तो बच्चे कंटिन्यूसली अगर आप किसी भी कमोडिटी का कंजम्पशन करते चले जाएँगे तो आपकी वांट्स, आपकी नीड्स फुलफिल होती चली जाएगी, आपकी नीड्स कम रहती चली जाएगी और आपको नेक्स्ट यूनिट आकर के वो सेम क्वालिटी होने के बाद भी आपका सेटिस्फेक्शन लेवल को इक्वल नहीं रख पाएगी, क्योंकि आपकी नीड्स कम है तो सेटिस्फेक्शन लेवल आपको कम देगी। बच्चे एक टाइम ऐसा जरूर आएगा कि आपको उससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल क्या हो जाएगा, जीरो। मतलब कि आपको कुछ एंजॉय ही नहीं कर रहे हैं उसको, कुछ आपको सेटिस्फेक्शन लेवल ही नहीं मिल रहा है। किसी भी कमोडिटी का कंजम्पशन करते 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 आगे बढ़ते चले जाएँ, एक टाइम ऐसा आएगा जब आप उसको स्टॉप करते हैं। स्टॉप क्यों करते हैं आप? आप कहेंगे सर इसलिए करते हैं भाई पैसे लगते हैं, अब इतना पैसा कहाँ से लाएँगे? अच्छा अगर ऐसी बात है तो मेरा एग्जाम्पल सुनिए, शादी में कौन से पैसे लगते हैं? वहाँ क्या आप कंटिन्यू करते रहते हैं? वहाँ भी तो स्टॉप करते हैं। तो क्यों स्टॉप करते हैं आप? क्योंकि आपकी नीड्स पूरी तरीके से जितनी भी थी वो फुलफिल हो चुकी है, अब आपके अंदर नीड्स बची नहीं है, तो सेम क्वालिटी जब आपकी नीड्स नहीं है तो वो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल भी नहीं देगा। तो जीरो सेटिस्फेक्शन लेवल आपको पॉइंट ऑफ स्टेटिटी कहते हैं इसको हम। क्लियर है बच्चे? क्लियर है? जब फुल्ली सेटिस्फाइड हो गया कंज्यूमर, तो ऐसे ऐसे आपके एमसीक्यूज में आते हैं। अब बच्चे आप देखें, उसके बाद भी जब आप फुल्ली सेटिस्फाइड हो चुके हो, कोई फोर्सफुली आपसे कंजम्पशन करवा देता है तो आपकी हेल्थ पे इसका नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है, जिसको हम डिसयूटिलिटी कहते हैं, या फिर नेगेटिव हम इसको माइनस साइन से रिप्रेजेंट करते हैं।
तो अच्छे से क्लियर हो गया कि किसी भी कमोडिटी को कॉन्टिन्यूसली कंजम्पशन करते चले जाओगे, आपकी नीड्स फुलफिल होती चली जाएगी, नीड्स कम रहती चली जाएगी, इसीलिए आपको नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल कॉन्टिन्यूसली डिमिनिशिंग होगा, फॉल होता रहेगा। तो यही क्वेश्चन था हमारा, explain the law of diminishing marginal utility. Satisfaction level का कॉन्टिन्यूसली फॉल होने के लॉ को एक्सप्लेन करना है। तो आइए देखते हैं हमारी थ्योरी में क्या लिखा हुआ है। ये तो हमने समझा है, थ्योरी को पढ़ते हैं। तो बच्चे थ्योरी क्या कहता है जरा देखिए। The law states as more and more units of a commodity are consumed, marginal utility, bracket में मैंने बता रखा है कि मार्जिनल यूटिलिटी का मतलब क्या होता है, सेटिस्फेक्शन लेवल। तो क्या कह रहा है, the law states as more and more units of a commodity are consumed, marginal utility derived from each successive units goes on falling. Suppose a hungry man wants to eat. मान लीजिए कोई भूखा व्यक्ति है, उसके खाने की इच्छा है। The first chapati which he eats will give him maximum satisfaction level. First chapati उसको maximum satisfaction level देगा, says 100 utils. Clear है? And second chapati will also fetch him utility. मैंने ये नहीं कहा कि सेकंड चपाती उसको सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं देगा, जरूर देगा, बट फर्स्ट के कंपेटिवली में, but not as much as the first one, because a part of his hunger is satisfied by eating the first chapati. Clear है बच्चे, समझ में आ गया? क्लियर है? आपको पीडीएफ अवेलेबल करवाया गया है। उस पीडीएफ में आप कहेंगे सर अगर हमारे पास में ये 5 मार्क्स में आएगा तो क्या इतना ही लिखना पड़ेगा? नहीं बच्चे, ज्यादा लिखना पड़ेगा। ये पूरा ऑल ओवर मैंने आपको समझा दिया है, आपके पास में पीडीएफ अवेलेबल करवा दिया है आपको। क्लियर है? आपको उस पीडीएफ को ही प्रायोरिटी देनी है और उसके अलावा आपको इधर उधर आपको कहीं नहीं जाना, कहीं दूसरी बुक, तीसरी बुक, चौथी बुक पे नहीं जाना है, क्योंकि जो पीडीएफ आपको बनाया है वो लास्ट 20 इयर्स के पेपर को एनालाइज कर करके और सारी बुकों को लेकर करके आप क्या बुक रिकमेंडेड करेंगे। कोई बच्चा संदीप गर्ग कहेगा, कोई दीपा श्री कहेगा, कोई सीबी सचदेवा कहेगा, कोई सरस्वती कहेगा, उन सभी बुक को एनालाइज करके प्रीवियस ईयर सारे क्वेश्चन पेपर को एनालाइज कर करके वो कंटेंट हम आपको अवेलेबल करवा रहे हैं। उस कंटेंट से बाहर आप आधे नंबर का भी, मैं पिछले 10 साल से पढ़ा रहा हूं, अभी तक तो नहीं आया है और इस बार भी नहीं आएगा, आप बेफिक्र हो जाएं। तो आप सिर्फ अपने उस कंटेंट पे फोकस कीजिएगा। क्लियर है ना? ये तो आपको फर्स्ट टर्म में ही पता लग जाएगा कि मैं आपसे किस लेवल तक की मैं आपसे बात कर रहा हूं। जब फर्स्ट टर्म में आपका एक एक क्वेश्चन जो आपको हम मटेरियल अवेलेबल करवा रहे हैं इकोनॉमिक्स में, उससे मैच करेगा। क्लियर है? तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे कि सर ये सफिशिएंट है या नहीं है। वो सफिशिएंट है। एग्जाम में कैसे अटेम्प्ट करना है, कैसे अंडरलाइन करना है, कैसे पॉइंट में आंसर लिखना है आपको, वो सब कुछ पीडीएफ में करके दिया हुआ है, डिजाइन करके दिया हुआ है आपको। आपको बस उसको फॉलो करना है और 100 आउट ऑफ 100 स्कोर तक हमें पहुंचना है। क्लियर है बच्चे, समझ में आया? तो पूरी थ्योरी सब कुछ आपको पीडीएफ में मिल जाएगी। क्लियर है? मिल चुकी है आपको।
क्लियर है बच्चे? तो law of diminishing marginal utility most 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 important question है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो कि 5 मार्क्स और 3 मार्क्स में वेरी करता है, इनमें से किसी भी मार्क्स में आपका आता रहता है। तो आपको समझ में आ गया। अब आज के बाद अपने ऊपर आप किसी भी प्रैक्टिकल एग्जांपल को अप्लाई करके देख लेंगे, कोई भी चीज आप सोच के देख लीजिए, कितनी भी फेवरेट आपकी क्यों ना हो, कॉन्टिन्यूसली कंजम्पशन करते चले जाएँगे तो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल, नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला आपको जो मजा है वो फर्स्ट के, वो लास्ट के कंपेटिवली कम होता चला जाएगा, क्योंकि आपके कंजम्पशन से आपकी नीड्स फुलफिल होती है। अब नेक्स्ट के लिए नीड्स कम रह जाती है और सेटिस्फेक्शन लेवल हमारी नीड्स पे डिपेंड करता है, इसलिए नेक्स्ट से हमारा मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल कम होता है। क्लियर बच्चे? मैंने एक एक पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर करवाए हैं। हाँ जी बच्चों, अब हम question 6 law of diminishing marginal utility के थ्योरी को पढ़ने के बाद इसके डायग्राम पर आ गए और आपके माइंड में सबसे पहला क्वेश्चन यही आया होगा कि सर इकोनॉमिक्स में डायग्राम का क्या रोल है। तो बच्चे इसको पार्ट 1 में ऑलरेडी डिस्कस किया जा चुका है। आप देखें यहां पर जरा आप, तो बच्चे यहां पर आपके पास में अगर आप किसी भी स्टोरी को आप बुक पे रीड करते हैं उसको और ऐसे समझना, और किसी भी स्टोरी को आप मूवी के थ्रू थिएटर में जाकर के आप देखना, दोनों में जो फर्क आता है यही फर्क इकोनॉमिक्स में उसकी थ्योरी का और उसके डायग्राम का होता है। तो जो थ्योरी आपको समझाने की कोशिश कर रहा है उसी नॉलेज को वो पिक्चर के फॉर्म में डिलीवर कर देता है, सेम नॉलेज को, तो उसको हम इकोनॉमिक्स में डायग्राम कहते हैं। तो हमने अभी पढ़ा law of diminishing marginal utility, जिसमें हमने ये पढ़ा कि हम किसी भी कमोडिटी, कोई भी कमोडिटी हमारी कितनी भी फेवरेट क्यों ना हो, अगर हम उसका कॉन्टिन्यूसली कंजम्पशन करेंगे तो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला जो हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल है वो क्या होगा, कॉन्टिन्यूसली वो फॉल होता चला जाएगा। अब आप इसके पीछे हमने लॉजिक को भी अच्छे से समझा है, इसके पीछे क्या लॉजिक है बच्चे? इसके पीछे लॉजिक ये है कि हम किसी भी कमोडिटी के कंजम्पशन से कितने सेटिस्फाइड होंगे वो उस कमोडिटी की क्वालिटी पे डिपेंड नहीं करता है, वो हमारी नीड्स और हमारी वांट्स पे डिपेंड करता है। क्योंकि अगर क्वाल-, अगर क्वालिटी पे ही डिपेंड करता तो एक गिलास पानी फर्स्ट टाइम आपको जो एंजॉय करवा रहा है, आप उससे जो सेटिस्फेक्शन ले रहे हैं, सेकंड गिलास पानी भी तो सेम क्वालिटी ही है और कंजम्पशन करने वाले भी आप ही हैं, तो बट सेकंड ग्लास पानी से आपको उतना सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं मिलता है। मैं नहीं कह रहा कि नहीं मिलता है, मिलता है, उतना नहीं मिलता। उतना का मतलब लास्ट वाले जितना नहीं मिलता, मिलता जो है लेकिन लास्ट वाले जितना नहीं मिलता है, कम मिलता है। तो क्यों ऐसा क्यों हुआ? सेम गिलास, सेम पानी, सेम कंजम्पशन करने वाला कंज्यूमर, हर कोई बिल्कुल सेम है, तो फिर आपको अब आपका सेटिस्फेक्शन लेवल फॉल क्यों हुआ?
क्योंकि ये क्वालिटी पे डिपेंड नहीं करता। अगर क्वालिटी पे डिपेंड करता ना तो सेकंड टाइम पर भी मैं उतना ही सेटिस्फाइड होता जितना कि मैं फर्स्ट टाइम पे सेटिस्फाइड हुआ हूं, क्योंकि दोनों टाइम पर क्वालिटी सेम रही है। बट ऐसा जनरली होता नहीं है, इससे कम सेटिस्फाइड हम होते हैं। उसके पीछे क्या लॉजिक है? हमारे नीड्स, हमारे वांट्स पे डिपेंड करता है हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल। जब आप एक गिलास पानी आप कंज्यूम कर, करते हैं, उसको ड्रिंक करते हैं आप, तो आपका नीड कुछ हद तक फुलफिल हो जाती है। अब सेकंड टाइम में पहले जितनी नीड्स आपकी रह नहीं जाती है, नीड्स पहले से कम रह जाती है, इसलिए अब आपके पास में नीड्स भी कम है, तो अब आपको जो है सेकंड ग्लास पानी आपको सेटिस्फेक्शन लेवल भी लास्ट के कंपेरेटिवली कम देगा। थर्ड ग्लास में आपको सेटिस्फेक्शन लेवल आपका और कम हो जाएगा, क्योंकि आप सेकंड ग्लास ड्रिंक कर लेने के बाद आपके पास में आपकी नीड्स और फुलफिल हो जाएगी, आपकी नीड्स और कम रह जाएगी, तो वो आपको और कम सेटिस्फेक्शन लेवल देगा। जनरली देखते हैं ना, कई बार बहुत तेज भूख लग रही होती है और फिर हमें जब खाना मिलता है तो फर्स्ट चपाती से हमें कितना अच्छा लगता है, क्योंकि उस समय हमारी नीड्स हाई होती है। तो हाई नीड्स होगी तो higher level of satisfaction level मिलेगा, आपकी नीड्स का लेवल लो होगा तो lower level of satisfaction level मिलेगा। तो एक बात अपने माइंड में आप सेट कर लीजिए कि हम कितने सेटिस्फाइड होंगे, ये किन चीजों पर डिपेंड करता है, ये हमारी नीड्स पे या क्वालिटी ऑफ द कमोडिटी पे, ये हमारी नीड्स पे डिपेंड करता है। इस थ्योरी को हमने पढ़ा, ठीक है। अब इस थ्योरी में बच्चे आपके पास एक शेड्यूल से भी समझाया, जिसको हमने डायग्राम के फॉर्म में एक्सप्रेस करा है कि आप फर्स्ट आइसक्रीम कंज्यूम कर रहे हो और फर्स्ट आइसक्रीम पर आपको फॉर एग्जांपल सेटिस्फेक्शन लेवल जो मिल रहा है, और हर एक ईच सिंगल लास्ट यूनिट से आपको जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है, उस सेटिस्फेक्शन लेवल को हम क्या कहते हैं, उसको हम मार्जिनल यूटिलिटी कहते हैं। तो इकोनॉमिक्स के टर्म्स में इसको मार्जिनल यूटिलिटी आप कहेंगे। तो फर्स्ट आइसक्रीम से आपको बीस ट्वेंटी यूटिल्स का सेटिस्फेक्शन लेवल मिला। अब आपके माइंड में आया होगा कि सर कैसे मेजर हो गया सेटिस्फेक्शन लेवल। तो बच्चे आप 20 नहीं, आप जो है 100 अज्यूम कर लीजिए कोई भी, ये एक इमेजिनरी शेड्यूल है, आप कुछ भी इमेजिन कर करके आप यहां पर आप अज्यूम कर सकते हैं। आप 100 कर लीजिए, 500 कर लीजिए, क्योंकि बेसिकली बच्चे अगर हमें किसी स्टोरी को मूवी में कन्वर्ट करना है तो हमें उसके लिए एक्ट प्ले करवाना होगा, और जब हम एक्ट प्ले करवाएंगे तो एक्टर हम कोई सा भी ले लें, इससे फर्क नहीं पड़ता है, स्टोरी तो आपका वो सेम ही एक्सप्रेस होगा। मेरी बात समझ रहे हैं ना? तो आप इस शेड्यूल में चीजों को क्लियर करने के लिए, आसान बनाने के लिए, आप तक चीजों को पहुंचाने के लिए, नॉलेज को और अच्छी तरीके से एक्सप्रेस करने के लिए हम यहां पर कुछ हेल्प ले रहे हैं। तो ये एक इमेजिनरी शेड्यूल है, प्रैक्टिकल लाइफ में जनरली ऐसा होता नहीं है, बट थियोरेटिकल लाइफ में आप क्यों पढ़ रहे हो इसको, ताकि आपके लिए समझ-, समझना और हमारे लिए समझाना आसान हो, इसलिए हम पढ़ रहे हैं सेटिस्फेक्शन लेवल को न्यूमेरिकली फॉर्म्स में एक्सप्रेस करके। मेरी बात समझ रहे हैं?
तो फर्स्ट यूनिट से फॉर एग्जांपल मान लीजिए हमें 20 यूटिल का सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है, तो सेकंड आइसक्रीम जब आप कंज्यूम करेंगे तो सेकंड आइसक्रीम से आपको आपके पास पे सेटिस्फेक्शन लेवल फर्स्ट जितना या फर्स्ट से ज्यादा नहीं मिल सकता है, क्योंकि जब आप फर्स्ट आइसक्रीम कंज्यूम कर लेंगे तो आपके नीड्स का कुछ पार्ट सेटिस्फाइड हो चुका है, अब आपके पास पे उस लेवल की नीड नहीं है, पहले से कम नीड है, इसलिए सेम क्वालिटी के होने के बावजूद भी सेकंड आइसक्रीम आपको लास्ट के कंपेरेटिवली कम सेटिस्फेक्शन लेवल देगा। तो सेकंड से आपको क्या आया, कम सेटिस्फेक्शन लेवल मिला। थर्ड कंज्यूम करेंगे तो थर्ड से भी सेटिस्फेक्शन लेवल आपका क्या रहेगा, सेकंड के कंपेरेटिवली आपका कम रहेगा, क्योंकि जब आप एक और आइसक्रीम कंज्यूम कर लेंगे तो आपकी नीड्स और कम रह जाएगी आइसक्रीम को लेकर के, और आपकी नीड्स पे डिपेंड करता है सेटिस्फेक्शन लेवल। आपकी नीड्स अब कम है तो सेटिस्फेक्शन लेवल भी कम मिलेगा। तो बच्चे कोई भी चीज कितनी भी फेवरेट क्यों ना हो आपको, अगर आप कंटिन्यूअसली कंजम्पशन करते हैं तो आपकी नीड्स फुलफिल होती चली जाती है। अब आपकी नीड्स कम रहती, आगे नेक्स्ट के लिए कम बचती है, तो नेक्स्ट आपको सेटिस्फेक्शन लेवल लास्ट के कंपेरेटिवली कम देता है, क्योंकि आपका सेटिस्फेक्शन लेवल पूरी तरीके से आपकी नीड्स पे डिपेंड करता है। एक टाइम ऐसा जरूर आएगा जब आपकी नीड्स कंप्लीटली फुलफिल हो जाएगी, आप पूरी तरीके से सेटिस्फाइड हो जाएंगे, आपकी नीड्स फुलफिल हो गई। एक टाइम सिचुएशन जरूर आएगा। अगर आप खाना खाते हैं तो फिर आप कंटिन्यूअसली खाते नहीं चले जाते हैं, एक टाइम जरूर उसको स्टॉप करते हैं। कोई भी चीज आपकी कितनी फेवरेट क्यों ना हो। आप कहते हैं सर पैसों की वजह से स्टॉप करना होता है, ऐसा नहीं है। शादी वगैरह में जाते हैं तो बताइए वहां पे कौन सी आपके ऊपर पाबंदी होती है? नहीं होती है, बट एक टाइम पर आकर के स्टॉप करते हैं ना, करते हैं ना बच्चे स्टॉप। तो कोई चीज आपको फ्री में भी अवेलेबल हो तो एक टाइम जरूर आएगा जब आप उसको स्टॉप करोगे। क्यों स्टॉप करोगे? क्योंकि एक टाइम ऐसा आता है कि आपकी नीड्स फुलफिल हो जाती है, आपको उसको लेकर के नीड्स नहीं बचती है। जब आपके पास उसको लेकर के नीड्स ही नहीं रही तो अब आप कंज्यूम करोगे तो वो आपको एंजॉय नहीं करवाएगा, आपको मजा नहीं आएगा, आपको सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं मिलेगा, मतलब आपको मार्जिनल यूटिलिटी नहीं मिलेगा, मतलब कि जीरो मिलेगा। कितना मिलेगा? नहीं मिलेगा, मतलब जीरो मिलेगा। तो एक सिचुएशन ऐसा आया फिफ्थ यूनिट पे जहां पर आपका सेटिस्फेक्शन लेवल क्या रहा, जीरो रहा। उसके बाद भी कोई अगर आपको फोर्सफुली कंजम्पशन करवा दे कि नहीं आप प्लीज थोड़ा और कंज्यूम कीजिए, तो वो आपकी हेल्थ पे एक नेगेटिव इंपैक्ट डाल सकता है, जिसको हम कहते हैं डिसयूटिलिटी, तो वो नेगेटिव हो जाएगा। इस शेड्यूल को हमने पढ़ा, क्लियर है। अब इस शेड्यूल को डायग्राम में एक्सप्रेस कर रहे हैं हम, तो इसमें जरा अगर आप देखें बच्चे तो इस चीज में आपको देखने को मिलेगा पहले डायग्राम कैसे बनाते हैं, इसके पीछे समझ क्या होती है, ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं हम क्लास वन में और आपको अच्छे से समझ में भी आया होगा, लेकिन हम हर एक चीजों में उसको रिपीट करते हुए आगे जाएंगे जिससे कि आपको पक्का हो जाए। बच्चे देखिए मार्जिनल यूटिलिटी, सबसे पहले आप देखिए डायग्राम कैसा बनेगा एमयू का। तो आइसक्रीम क्या हो रही है, यूनिट्स बढ़ रही है, एक चीज बढ़ रही है, यूनिट्स बढ़ रही है, देख रहे हैं ना, वन टू थ्री फोर फाइव।
और मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल क्या हो रहा है, कम हो रहा है, देख रहे हैं। तो बच्चे रिलेशन कैसा है दोनों के बीच में, नेगेटिव रिलेशन है। एक पे जो आपके यूनिट्स पे और आपके पास में मार्जिनल यूटिलिटी, इसमें ये इंक्रीज हो रहा था, दूसरा क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, दोनों में इनवर्स रिलेशन है। तो मैंने आपको कंफर्म करवाया है कि कभी भी नेगेटिव रिलेशन वाला आपका कोई भी शेड्यूल हो तो उसको डायग्राम में आप कन्वर्ट करेंगे तो वो कैसा बनेगा, वो डायग्राम कैसा बनेगा, लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड बनेगा। कैसा बनेगा बच्चे, left to right downward, left to right downward. Clear है, समझ में आया आपको? तो लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड बनेगा, ये बात कंफर्म हो गई है। और एक स्ट्रेट लाइन बनेगा क्योंकि देखिएगा आपका कांस्टेंट रेट है फोर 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 फोर, तो लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड बनेगा। क्लियर है? तो यहां पर हमने क्या करा, इसको लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड बनाया। क्यों? क्योंकि ये बता रहा है, आप इसको ना कभी टच मत करना बच्चे, कभी भी आप वाई एक्सिस को टच मत करना एग्जाम में, क्योंकि एग्जाम में माना जाता है डायग्राम अगर आपका गलत है तो फिर आपका आंसर को रीड भी नहीं करेंगे, आंसर क्रॉस कर देंगे। क्लियर है? तो आप इसको टच मत करना कभी वाई एक्सिस से। क्यों टच नहीं करोगे? क्योंकि टच करने का मतलब ये हो जाएगा कि आपका जीरो यूनिट पे ये सेटिस्फेक्शन लेवल है। बेटा आपने जब कोई कंज्यूम ही नहीं करा, जीरो यूनिट कंज्यूम करा है, तो कैसे कह सकते हो कि मैं इतना सेटिस्फाइड हो गया बिना कंज्यूम किए? फरारी कार आज तक कभी ड्राइव ही नहीं की और आप कह रहे हो कि बहुत मजा आ गया, ये बात तो कुछ समझ में नहीं आई ना। इसलिए कभी भी आप जीरो पे वाई को टच मत कर देना, क्योंकि वाई एक्स सेटिस्फेक्शन लेवल को रिप्रेजेंट कर रहा है, मार्जिनल यूटिलिटी को एक्सप्रेस कर रहा है। और अगर आप यहां टच कर दोगे तो ये आपको मैसेज डिलीवर करेगा कि आपने जीरो यूनिट कंज्यूम करा है और उसके बाद आपका सेटिस्फेक्शन लेवल क्या मिल रहा है आपको, ये मिल रहा है, जबकि ऐसा नहीं है, जीरो पे कोई सेटिस्फेक्शन लेवल को मिलेगा नहीं, इसलिए टच नहीं करेंगे। अब आप देखिए यहां पर जरा, फर्स्ट आप कंज्यूम कर रहे हैं, क्लियर है दिस, एंड सेकंड कंज्यूम कर रहे हैं आप, एक यूनिट और आपने Q1, तो ये MU है, MU1, और दूसरे आप Q2 पे गए तो आपका क्या हुआ, आपका दूसरे से सेटिस्फेक्शन लेवल कम मिला। आपने टेंथ में ही पढ़ा हुआ ग्राफ में वाई एक्सिस पे जितना ऊपर जाओगे उतनी डिजिट बढ़ती हैं, एक्स एक्सिस पे जितना राइट पे जाओगे डिजिट उतनी बढ़ती है। तो अगर आप यूनिट्स बढ़ रही हैं तो वाई आपका कम हो रहा है, मतलब सेटिस्फेक्शन लेवल कम हो रहा है। और बच्चे एक टाइम देखिए क्या हुआ, एक टाइम आपका सेटिस्फेक्शन लेवल क्या मिल रहा है, एक्स एक्सिस को टच कर रहा है, क्लियर है ना आपका? तो सेटिस्फेक्शन लेवल क्या मिल रहा है आपका, देखें तो सेटिस्फेक्शन लेवल आपका जीरो मिला। और इसके बाद भी अगर आप कंजम्पशन करेंगे तो फिर आपका सेटिस्फेक्शन लेवल आपको पता है ग्राफ में कभी भी अगर आप नीचे जाते हैं तो सेटिस्फेक्शन लेवल क्या होता है आपका, आपका फॉल हो जाता है। क्लियर है बच्चे, समझ में आ गया आपको? तो आपको ये टॉपिक अच्छे से बहुत बेहतरीन तरीके से उम्मीद है कि क्लियर हो गया होगा बच्चे। आज का टॉपिक क्लियर है बच्चे? तो आपको थ्योरी भी मैंने क्लास की क्लासेस में आपको अच्छे से आपको क्लियर की है और ये भी आप देख लीजिए। क्लियर है बच्चे? थैंक यू बच्चे, थैंक यू सो मच। हाँ जी बच्चे, अब हम क्वेश्चन नंबर सेवन पे आ गए हैं। Explain the assumption of law of diminishing marginal utility. अब बच्चे आपके माइंड में आया होगा कि सर ये अजम्पशन है क्या। बेटा अजम्पशन का मतलब क्या होता है? कोई भी चीज जब हम मान करके चलते हैं, लट करके चलते हैं, उसको हम अजम्पशन कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर आपसे कहूँ कि कल दिन में धूप होगी, कल दिन में रोशनी होगी, तो इसके पीछे भी मैं ये अजम्पशन लेके चल रहा हूँ कि कल का वेदर सही होगा, तभी मैं ये स्टेटमेंट पास कर रहा हूँ। तो बच्चे अजम्पशन का मतलब क्या होता है कि कोई भी लॉ जब एप्लीकेबल होता है या कोई स्टेटमेंट जब आप पास करते हैं तो कुछ चीजें आप लेट करके चलते हैं, उसको हम अजम्पशन कहते हैं। क्लियर है? अगर आप सिंपल वे में देखें तो ऐसी सिचुएशन, ऐसे टर्म्स एंड कंडीशन जहाँ पर कोई लॉ एप्लीकेबल ना हो, तो वहाँ पर हमें अजम्पशन लेना पड़ता है कि ये चीजें नॉर्मल सिचुएशन में हुई तभी एप्लीकेबल होंगी। क्लियर है? तो अजम्पशन का मतलब क्या हुआ? वो सिचुएशन, वो टर्म्स एंड कंडीशंस जहाँ पर कोई लॉ एप्लीकेबल ना हो, तो हमें उसको क्या करना पड़ता है? लेट करके चलना होता है, मान करके चलना होता है, अजम्पशन लेके चलना होता है कि ये चीजें ऐसी रही तो ही कोई भी लॉ एप्लीकेबल होगा। क्लियर है बच्चे? जैसे आपके पास में explain the assumption of law of diminishing marginal utility, मतलब कि क्या-क्या अजम्पशन लें जिसकी वजह से law of diminishing marginal utility applicable होगा। मतलब किसी भी यूनिट का कंजम्पशन अगर कंटिन्यूअसली करेंगे तो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल कंटिन्यूअसली फॉल होता चला जाएगा। उसके लिए क्या अजम्पशंस लेने हैं या फिर किस सिचुएशन में ये लॉ एप्लीकेबल जाकर के वो सिचुएशन, वो टर्म्स एंड कंडीशंस आपको एक्सप्लेन करने हैं जहाँ पर ये लॉ एप्लीकेबल नहीं होता है, जिसकी वजह से इसका हमें अजम्पशन लेना पड़ता है। क्लियर है बच्चे? तो अजम्पशन में फर्स्ट अजम्पशन क्या है? कंटिन्यूअसली कंजम्पशन। तो कंटिन्यूअस कंजम्पशन बच्चे आपका फर्स्ट कंडीशन क्या है कि law of diminishing marginal utility तभी एप्लीकेबल है जब आपका कंजम्पशन कंटिन्यूअस हो, लगातार हो, बैक टू बैक हो। एक आइसक्रीम कंज्यूम कर रहे हो, फिर आप सेकंड आइसक्रीम उसी टाइम कंज्यूम करो, तो सेकंड आइसक्रीम से आपका सेटिस्फेक्शन लेवल कम रहेगा।
थर्ड आइसक्रीम जस्ट उसी के बाद कंज्यूम करो तो थर्ड आइसक्रीम से आपका सेटिस्फेक्शन लेवल कम रहेगा। ऐसे नहीं एक आज कंज्यूम किया तो एक आपने कल कंज्यूम करा, एक आपने कुछ समय के गैप के बाद कंज्यूम करा, तो आप तो ऐसे हो सकता है कि कल आपको मे बी ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल मिले उस आइसक्रीम से, आपकी नीड ज्यादा हो कल, या उसके बाद आपकी नीड और ज्यादा बढ़ जाए उससे रिलेटेड, तो आपका सेटिस्फेक्शन लेवल और बढ़ जाएगा। ऐसे तो ये लॉ कभी एप्लीकेबल हो ही नहीं पाएगा। तो इस लॉ के एप्लीकेबल होने के लिए जरूरी क्या है, ये अजम्पशन लेके चलते हैं हम कि हमारे, हम कंटिन्यूअसली कंजम्पशन करेंगे। क्लियर है बच्चे? तो ये लॉ तभी एप्लीकेबल है जब हम किसी भी कमोडिटी का कंजम्पशन अगर कंटिन्यूअसली करते हैं। क्लियर है बच्चे? तो अगर आप कंटिन्यूअसली कंजम्पशन नहीं करेंगे, गैप देंगे, तो मे बी आपका सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहे या आपका ज्यादा भी जा सकता है। फिर ये जरूरी नहीं कि लॉ एप्लीकेबल होगा ही। तो law of diminishing marginal utility के एप्लीकेबल होने के लिए ये अजम्पशन लेके चलना पड़ेगा कि आप कंटिन्यूअसली कंजम्पशन कर रहे हैं। क्लियर है? समझ में आया आपको बच्चों? तो ये वो सिचुएशन है जब आपका law of diminishing marginal utility applicable होगा। तो कंजम्पशन क्या होना चाहिए आपका? कंटिन्यूअस होना चाहिए। ये इसके जो है टर्म्स एंड कंडीशंस है। क्लियर है बच्चे? तो हम इसमें बहुत सारे, अ, पॉइंट्स पढ़ेंगे और कौन-कौन से अजम्पशंस हो सकती हैं, बट पहले फर्स्ट पे फोकस कीजिए आप। तो क्या कह रहा है कंटिन्यूअस कंजम्पशन के ऊपर? कंटिन्यूअस कंजम्पशन में ये कह रहा है कि it is assumed that consumption is a continuous process. For example, if one ice cream is consumed in the morning and another in the evening, then the second ice cream may be provide equal or higher satisfaction compared to the first one. Clear है बच्चे? एक ग्लास पानी अभी पीते हैं, एक ग्लास पानी अगर आप कल पीते हैं तो इससे ये नहीं कि कल सेटिस्फेक्शन लेवल आपका कम ही जाएगा। कल अगर आपको उसके रिलेटेड नीड ज्यादा रही तो आपको कल ये ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल भी दे सकता है। हाँ, अगर आप बैक टू बैक कंजम्पशन करेंगे, अगर आप एक ग्लास ड्रिंक करते हैं, दूसरे ग्लास ड्रिंक इमीडिएटली करते हैं, तो दूसरे ग्लास से आपका सेटिस्फेक्शन लेवल कम आपको मिलेगा। बट अगर आप गैप दे देंगे तो गैप देने के बाद आपकी नीड्स रिकवर हो जाती है, आपको फिर से उसकी नीड्स बढ़ जाती है, और नीड्स बढ़ जाने की वजह से जरूरी नहीं है कि पहले से कम सेटिस्फेक्शन लेवल दे, पहले के इक्वल और पहले से ज्यादा भी ये दे सकती है। तो बच्चे, law of diminishing marginal utility के एप्लीकेबल होने के लिए कंपलसरी कंडीशन क्या है? इसके लिए कंपलसरी कंडीशन ये है कि कंजम्पशन जब भी हो कंटिन्यूअसली हो, तभी नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल कम होता चला जाएगा, कम होता दिखेगा। क्लियर है बच्चे? तो फर्स्ट पॉइंट से बच्चों क्लियर है? हाँ जी बच्चों, सेकंड पॉइंट है हमारे पास में law assumption of law of diminishing marginal utility का सेकंड पॉइंट है हमारे पास में, सेकंड अजम्पशन है हमारे पास में, जहाँ पर ये लॉ एप्लीकेबल नहीं होगा या फिर इस लॉ को एप्लीकेबल करवाने के लिए ऐसा होना चाहिए। वो क्या?
वो आपके पास में कंजम्पशन ऑफ रीजनेबल क्वांटिटी। बच्चे कभी भी अगर आप किसी भी कमोडिटी का कंजम्पशन करते हैं तो उसके रीजनेबल क्वांटिटी को कंज्यूम करें। रीजनेबल क्वांटिटी क्या होता है? अगर मैं टी की बात कर रहा हूं तो फिर मैं वहां पर एक कप टी की बात कर रहा हूं, ये रीजनेबल क्वांटिटी है, एक कप टी, एक स्पून टी की बात नहीं कर रहा मैं। क्लियर है? अगर मैं चपाती की बात कर रहा हूं तो फिर मैं पूरे एक चपाती की बात कर रहा हूं, एक बाइट चपाती की बात नहीं कर रहा मैं। क्लियर है बच्चे? अगर मैं वाटर की बात कर रहा हूं तो मैं एक ग्लास वाटर की बात कर रहा हूं, वहां पर, वहां पर एक स्पून वाटर की मैं बात नहीं कर रहा हूं। तो बच्चे आप किसी भी कमोडिटी का अगर आप कंजम्पशन करते हैं तो उसका एक रीजनेबल क्वांटिटी का कंजम्पशन कीजिए, उसके बाद आप नेक्स्ट क्वांटिटी का कंजम्पशन करेंगे तो नेक्स्ट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपका कम होता है, तभी आपका law of diminishing marginal utility applicable होगा। लेकिन बच्चे अगर आप रीजनेबल क्वांटिटी का कंजम्पशन अगर आप नहीं करते हैं तो फिर आपका नेक्स्ट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपका लास्ट के कंपेरेटिवली आपका हाई भी हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल आपको बहुत तेज प्यास लग रही है और आप क्या करते हैं, एक स्पून आप वाटर ड्रिंक आप करते हैं, उसके बाद आप नेक्स्ट स्पून से जब आप पियेंगे तो हो सकता है आपकी प्यास और ज्यादा हो जाए और आपको सेकंड से आप उसको और एंजॉय करें। आइसक्रीम खाते हैं तो एक आइसक्रीम के कंजम्पशन के बाद दूसरे आइसक्रीम के कंजम्पशन से कंपेयर करें, ना कि आपने एक बाइट कंजम्पशन करा उसके बाद सेकंड बाइट से आप उसको कह रहे हैं यार मुझे तो और मजा आने लगा है। तो बच्चे एक आप रीजनेबल क्वांटिटी से कंपेयर करेंगे तभी आपका नेक्स्ट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल लास्ट के कंपेरेटिवली आपका कम होगा। क्लियर है? एक आइसक्रीम, एक चपाती, एक ग्लास वाटर, एक कप टी, ये सारे सारे रीजनेबल क्वांटिटी है। तो आप रीजनेबल क्वांटिटी का अगर आप कंजम्पशन करते हैं तो नेक्स्ट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपका लास्ट के कंपेरेटिवली कम होगा। लेकिन अगर आप रीजनेबल क्वांटिटी कंजम्पशन नहीं करते, एक स्पून, एक बाइट, तो यहां पर आपका नेक्स्ट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल में भी आपका लास्ट से कंपेरेटिवली ज्यादा भी हो सकता है। क्लियर है? तो law of diminishing marginal utility मतलब कि नेक्स्ट यूनिट के कंजम्पशन से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल हमारा कंटिन्यूअसली फॉलो होता चला जाता है। इसकी क्या अजम्पशन है? इसकी अजम्पशन ये है कि हम रीजनेबल क्वांटिटी का कंजम्पशन करें तभी ये लॉ एप्लीकेबल होगा। तो ये हमारा क्या है, एक अजम्पशन है कि अजम्पशन लॉ को एप्लीकेबल होने के लिए ऐसा होना जरूरी है। क्लियर है? अगर ये नहीं हुआ तो लॉ एप्लीकेबल नहीं होगा। तो इस अजम्पशन को लेके चलेंगे तभी हम इस लॉ को बोल सकते हैं कि एप्लीकेबल होगा। तो बच्चे क्या है यहाँ पर, consumption of reasonable quantity. It is assumed that a reasonable quantity of the commodity is consumed. For example, we should compare MU of glass of water and not a spoonfuls. Clear है? If a thirsty person is given water in a spoon, then every additional spoon will get him more utility, so that hold the law true, suitable and proper quality of the commodity should be consumed. तो बच्चे क्या कह रहा है कि if a, uh, it is assumed that responsible quantity, reasonable quantity of a commodity is consumed. For example, we should compare MU of glass of water and not a spoonfuls. If he thirsty person is given water in a spoon, then every additional spoon will him more utility. So to hold the law true, इस लॉ को सच साबित होने के लिए, law of diminishing marginal utility होने के लिए क्या हो जाता है, suitable and proper quantity of the commodity should be consumed. एक उसकी स्टैंडर्ड यूनिट का कंजम्पशन होना चाहिए, प्रॉपर रीजनेबल क्वांटिटी का कंजम्पशन होना चाहिए। फिर नेक्स्ट यूनिट का कंजम्पशन करते हैं तो उससे जो आपको सेटिस्फेक्शन मिलता है वो आपका कम होना चाहिए। क्लियर है बच्चे? तो यह आपका था second point. Law of diminishing marginal utility के अजम्पशंस को समझने के लिए बच्चे, मतलब कि किसी भी कमोडिटी का अगर हम कंटिन्यूसली कंजम्पशन करते हैं तो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल हमारा कंटिन्यूसली फॉल होता चला जाता है। इसके अजम्पशन को समझने के लिए हम एक और पॉइंट पे आ गए, हम पॉइंट नंबर थ्री पे। बच्चे पॉइंट नंबर थ्री क्या कहता है हमारा? पॉइंट नंबर थ्री हमारा इंडिपेंडेंट यूटिलिटी के बारे में कहता है, इंडिपेंडेंट सेटिस्फेक्शन लेवल के बारे में कहता है। मतलब कि law of diminishing marginal utility को एप्लीकेबल करवाने के लिए कंटिन्यूसली किसी भी कमोडिटी का कंजम्पशन करते हैं तो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपका कंटिन्यूसली फॉल होता चला जाता है। इस लॉ को एप्लीकेबल करवाने के लिए ये जरूरी है कि आपका इंडिपेंडेंट सेटिस्फेक्शन लेवल हो, इंडिपेंडेंट यूटिलिटी हो। ये अजम्पशन है, ऐसा होगा तभी ये लॉ एप्लीकेबल होगा, अदरवाइज ये लॉ एप्लीकेबल नहीं होगा। क्लियर है? तो इसमें इसका क्या मतलब है इंडिपेंडेंट यूटिलिटी का मतलब, वो समझते हैं पहले। बच्चे इंडिपेंडेंट का मतलब होता है पूरी तरीके से आजाद स्वतंत्र, जो किसी दूसरे पे डिपेंडेंट ना हो, उसको हम क्या बोलेंगे, इंडिपेंडेंट बोलते हैं। तो बच्चे फॉर एग्जांपल आप एक ग्लास वाटर पीते हैं, एक ग्लास वाटर आप ड्रिंक करते हैं, ठीक है, उससे आपको एक सेटिस्फेक्शन लेवल मिला। अब आपने क्या करा कि इमीडिएटली आपने सेकंड ग्लास वाटर भी आपने ड्रिंक कर लिया, तो अब आपका सेकंड ग्लास वाटर से सेटिस्फेक्शन लेवल फर्स्ट की कंपेरेटिवली आपको कम मिलेगा। ये तो है आपका law of diminishing marginal utility. लेकिन अगर आपने एक ग्लास वाटर आपने ड्रिंक किया, उसके बाद आपने कुछ तीखा, कुछ स्पाइसी आपने कंज्यूम किया, फिर आप सेकंड ग्लास ऑफ वाटर आप कंज्यूम कर रहे हैं, तो बच्चे इस केस में अगर आप जाकर के देखें तो आपका जो सेटिस्फेक्शन लेवल है वो फर्स्ट के कंपेरेटिवली में ज्यादा मिलेगा, क्योंकि अब आपका सेटिस्फेक्शन लेवल आपकी नीड्स पे ही नहीं, जो आपने दूसरी कमोडिटी अभी स्पाइसी जो आपने कंज्यूम करा उस पे भी डिपेंड आपका कर रहा है। इससे वाटर की नीड्स आपकी ज्यादा हो चुकी है और वाटर से अब आपको पहले से ज्यादा आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है। इसलिए कह रहा है इंडिपेंडेंट कंजम्पशन होना चाहिए। क्लियर है? तीखा खा करके, तीखा कंजम्पशन करने के बाद आप एक आइसक्रीम खा रहे हो, आपका सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, और नेक्स्ट कंज्यूम करोगे तो आपको क्या मिलेगा, कम मिलेगा। लेकिन आप नेक्स्ट कंज्यूम करने से पहले थोड़ा तीखा खा लो, फिर आइसक्रीम खाओ, तो आइसक्रीम में कंजम्पशन से आपका सेटिस्फेक्शन लेवल लास्ट के कंपेरेटिवली ज्यादा मिलेगा सेकंड आइसक्रीम से। तो यहाँ तो फिर law of diminishing marginal utility applicable नहीं होता है। तो इसके एप्लीकेबल होने के लिए क्या कंडीशन है, इंडिपेंडेंट कंजम्पशन हो, एक का कंजम्पशन दूसरी चीजों पर डिपेंड ना करे। क्लियर है? अगर आप एक कमोडिटी कंजम्पशन कर रहे हो तो फिर आप उसी का कंजम्पशन करते चले जाइए, वो इंडिपेंडेंट होना चाहिए, दूसरे पे डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए आपका सेटिस्फेक्शन लेवल। अगर वो इंडिपेंडेंट है तो आपका नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपका लास्ट से कंपेरेटिवली कम होगा और law of diminishing marginal utility applicable होगा। तो क्या कह रहा है इंडिपेंडेंट यूटिलिटी में, क्या कह रहा है, आइए जरा देखते हैं थ्योरी में। It is assumed that all the commodity consumed of a consumer are independent. It means MU one commodity has no relation, एक कमोडिटी का कोई भी relation with MU of another commodity, दूसरे के साथ में नहीं होना चाहिए। क्लियर है? Further it is also assumed that one person utility is not affected by the utility is not affected by the utility of any other person. Clear ना? क्लियर है बच्चे? तो आपको by the utility is not affected of any other person. Clear है बच्चे? तो क्या है ये आपका ऑफ एनी अदर पर्सन। क्लियर है बच्चे? तो समझ में आपको ये अच्छे से आ गया है। कोई डाउट किसी बच्चे को तो आप यहाँ पर कमेंट कर सकते हैं, आप मेरा कॉन्टेक्ट नंबर है, आप वहाँ पे आप मैसेज करके आप पूछ सकते हैं। तो बच्चे law of diminishing marginal utility के एप्लीकेबल करवाने के लिए कंपलसरी कंडीशन क्या हो गई कि जैसे जैसे आप कंटिन्यूअसली कंजम्पशन करते हो नेक्स्ट टाइम मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल फॉलो होता चला जाए। ये कब एप्लीकेबल होगा आपका, कब, जबकि आपका कंजम्पशन इंडिपेंडेंट हो, एक का कंजम्पशन, एक कमोडिटी कंजम्पशन दूसरी कमोडिटी पे डिपेंडेंट ना हो। अगर वो इंडिपेंडेंट है तो नेक्स्ट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल और कंटिन्यूअसली सेटिस्फेक्शन अगर आप कंजम्पशन कर रहे हो तो नेक्स्ट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपका फॉल डिमिनिशिंग होगा। तो ये अजम्पशन है कि ऐसा होगा तभी ये लॉ एप्लीकेबल होगा, तो ये होना चाहिए तभी ये लॉ एप्लीकेबल होगा। तो लॉ एप्लीकेबल करवाने के लिए ये चीजें क्या अजम्पशन है, ऐसा होना चाहिए। क्लियर है बच्चे? हाँ जी बच्चों, तो assumption of law of diminishing marginal utility कि अगर हम किसी भी कमोडिटी का कंटिन्यूसली कंजम्पशन करते चले जाते हैं तो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल हमारा कंटिन्यूसली फॉल होता चला जाता है। इस रूल को एप्लीकेबल करवाने के लिए क्या-क्या अजम्पशंस हैं, उसमें से एक अजम्पशन है फोर्थ अजम्पशन। क्या कहता है ये? नो चेंज इन क्वालिटी। बच्चे ये लॉ तभी एप्लीकेबल होगा जब आप क्वालिटी कांस्टेंट रखेंगे, क्वालिटी को आप मेंटेन रखेंगे, क्वालिटी को आप सेम रखेंगे। क्लियर है? अगर फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि आपने एक कमोडिटी का कंजम्पशन करा एक फर्स्ट यूनिट से, तो आपको एक सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, और according to law of diminishing marginal utility second unit से तो आपका सेटिस्फेक्शन लेवल क्या होना चाहिए, फॉल होना चाहिए। लेकिन सेकंड यूनिट पे आपने क्या करा, क्वालिटी उसकी चेंज कर दी, काफी अच्छी क्वालिटी की कोई चीज आप ले आए और फिर उसका कंजम्पशन करते हैं आप, तो फिर मे बी हो सकता है कि आपको ज्यादा एंजॉय करें आप फर्स्ट आइसक्रीम के कंपेरेटिवली, तो आपका सेटिस्फेक्शन लेवल ज्यादा हो सकता है सेकंड आइसक्रीम से। तो बच्चे कोई भी चीज, मैंने ये नहीं कहा कि आप लो क्वालिटी की चीज कंज्यूम करें, अगर आप हाई क्वालिटी की चीज कंज्यूम कर रहे हैं तो आप फिर उसी क्वालिटी को मेंटेन रखें और कंटिन्यूसली कंजम्पशन करेंगे, तब ये लो जरूर एप्लीकेबल होगा, नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल कम होगा। तो आप जिस भी यूनिट का, जिस भी क्वालिटी का कंजम्पशन करते हैं तो उसको आपको उसी, उस क्वालिटी को आपको मेंटेन रखना है, सेम आपको क्वालिटी रखना है और आप कंटिन्यूसली कंजम्पशन करते चले जाइए, नेक्स्ट मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपका कंटिन्यूसली फॉल होता चला जाएगा। तो no change in quality, quality में चेंज नहीं होना चाहिए, तभी ये लॉ एप्लीकेबल होगा। क्लियर है? तो ये अजम्पशन है लॉ को एप्लीकेबल करवाने के लिए ऐसा होना चाहिए, ये अजम्पशन हो गया, नो चेंज इन क्वालिटी। तो क्या कह रहा है, quality of the commodity consumed is assumed to be uniform, एक जैसा होना चाहिए। A second cup of ice cream with nuts and toppings may give more satisfaction, clear है, than the first one if the first ice cream was the without nuts. Clear है बच्चे? अगर आप फर्स्ट आइसक्रीम कंज्यूम कर रहे हैं विदाउट नट्स, तो उससे भी एक सेटिस्फेक्शन मिला, बट मे बी हो सकता है सेकंड से ज्यादा सेटिस्फेक्शन मिल जाए क्योंकि आपने क्वालिटी चेंज कर दी विद नट्स वाले सेकंड से, तो सेकंड सेटिस्फेक्शन लेवल फॉल होने की जगह क्या हो गया, वो इंक्रीज हो गया। क्यों? क्योंकि आपने इसकी क्वालिटी चेंज कर दी। तो law of diminishing marginal utility तब अप्लाई होता है जब आप उसकी क्वालिटी सेम रखते हो और कंटिन्यूसली इसका कंजम्पशन करते हो और इसके साथ साथ आप इसका एक रीजनेबल क्वांटिटी का कंजम्पशन करते हैं। तो क्या क्या हो गया आपके पास में कि आपके पास में एक तो ये हो गया कि आप कंटिन्यूसली कंजम्पशन करने चाहिए, दूसरा क्या हो गया आपके पास में, रीजनेबल क्वांटिटी का कंजम्पशन करने चाहिए आप। क्लियर है बच्चे? और इसके साथ साथ क्या हो गया आपका कि आपके पास में आपके क्वांटिटी में कोई भी चेंजेस नहीं, क्वालिटी में कोई भी चेंजेस आप इसमें नहीं करेंगे। तो इस तरीके से बच्चे हम फोर्थ पॉइंट तक हम पढ़ चुके हैं law of diminishing marginal utility के अजम्पशन में। क्लियर है? तो ध्यान रखिएगा, अगर आपने क्वालिटी चेंज कर दी तो आप ये एक्सपेक्ट मत करना कि आपका नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल डेफिनेटली फॉल होगा। जरूरी नहीं है फॉल होगा, वो तब फॉल होगा जब आप इस अजम्पशन के साथ में चलेंगे कि क्वालिटी उसकी क्या रहनी चाहिए, सेम रहनी चाहिए, कांस्टेंट रहनी चाहिए, मेंटेन रहनी चाहिए, यूनिफॉर्म रहनी चाहिए। फिर कोई भी चीज कितनी भी हाई क्वालिटी क्यों ना हो उसको यूनिफॉर्म रखिए, उसको सेम रखिए। तो अगर आप कंटिन्यूसली कंजम्पशन करते चले जाएँगे तो जो नेक्स्ट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपका वो लास्ट से कंपेरेटिवली डेफिनेटली कम होगा। बट कंडीशन क्या है कि इसकी क्वालिटी आप क्या करें, सेम रखें। क्लियर है बच्चे?